आज मैं आपको सिखाऊंगी तीन interesting vocabs. Number one abolish, इसका मतलब होता है खत्म करना। नंबर टू डिमोलिश, इसका मतलब भी होता है खत्म करना। नंबर थ्री इरेडिकेट, इसका मतलब भी होता है खत्म करना। आपको लग रहा होगा मैम तीनों वर्ड्स का मीनिंग तो सेम है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। इन तीनों ही वर्ड्स में डिफरेंस होता है। कैसे? अबॉलिश का मतलब होता है फॉर्मली किसी भी कानून को खत्म कर देना। फॉर एग्जाम्पल धारा 370 खत्म कर दी गई है, article 370 has been abolished. Demolish का मतलब होता है किसी बिल्डिंग को गिरा देना, हिंदी में कहे तो ध्वस्त कर देना। बहुत सारी इलीगल प्रॉपर्टीज को गिरा दिया गया है। Many illegal properties have been demolished. Last word है हमारा इरेडिकेट। इरेडिकेट का मतलब होता है किसी भी सोशल प्रॉब्लम को जड़ से खत्म करना। फॉर एग्जाम्पल गरीबी को जड़ से खत्म किया जाना चाहिए। पॉवर्टी शुड बी इरेडिकेट। एक सेंटेंस की इंग्लिश आप लोग फ्रेम करेंगे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके। सेंटेंस है आपका दहेज प्रथा, दहेज प्रथा को जड़ से खत्म कर दिया जाना चाहिए। इसकी इंग्लिश कमेंट सेक्शन में कमेंट करें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए इस पेज को फॉलो करें। And thanks for watching.